Welcome back friends, ये हमारी video number 15 class twelfth computer science with Python series के लिए। और प्रीवियस कुछ वीडियोस से हम यहाँ पे MCQs को सॉल्व कर रहे थे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे chapter number seven Python connectivity with MySQL के MCQs को। तो काफ़ी आपका बेसिक सा यहाँ पे चैप्टर है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले the command used for modifying the record in SQL from Python is, यानी कि कौन सी कमांड है जो कि हमको रिकॉर्ड को मॉडिफाई करने में हेल्प करती है आपका Python के अंदर से एसक्यूएल के अंदर। यानी कि अगर आप Python की जो फाइल है उस पर आप वर्क कर रहे हैं और आपको पीछे एक डेटाबेस है और इस डेटाबेस की फाइल्स को अगर आपने मॉडिफाई करना है तो कौन सा फंक्शन हम यूज़ करेंगे। देखिए इसमें आपका अपडेट यूज़ नहीं होता, ऐड भी यूज़ नहीं होता और अपडेट ऑल भी यूज़ नहीं होता। तो इसका करेक्ट आंसर है नन ऑफ the above. देखिए जब भी आप कोई भी यहाँ से जो फंक्शन है उसको अगर आप काम करते हैं तो केवल एक ही फंक्शन हम Python के अंदर से यूज़ करते हैं जिसका नाम है एग्जीक्यूट। तो आप कोई भी कमांड यहाँ से हो, अगर फंक्शन की बात आएगी तो फंक्शन एक ही है। अब एग्जीक्यूट के अंदर से आप फाइल को चाहिए तो आप इसमें मॉडिफाई कर सकते हैं, यानी कि ऑल आप इसमें अपडेट कर सकते हैं, आप यहाँ पे ऑल्टर कर सकते हैं, नया टेबल आप क्रिएट कर सकते हैं। तो ये सभी जितने भी आपके वर्क हैं, ऑपरेशंस हैं, वो सभी आपके एग्जीक्यूट फंक्शन की मदद से होते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नन ऑफ the above. ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं, which software is used for coding the Python language. तो ये तो काफ़ी बेसिक सा आपका क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आपका आईडीएल ही है। इसके अलावा आइडिया, Python स्क्रिप्ट कनेक्टर, ऐसा कोई भी आपका यहाँ पे एडिटर जो है वो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, name the method which is used for displaying only one result set. यानी कि अगर आप एक रिजल्ट को रीड कर रहे हैं फ्रॉम आपका कर्सर, जब भी हम कर्सर बनाते हैं तो कर्सर की मदद से हम, हम सभी रिकॉर्ड्स को रीड करते हैं। तो अगर आपको एक ही रिजल्ट यहाँ पे चाहिए तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे फैच आपका वन। तो फैच वन आपका लास्ट ऑप्शन है, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। इसके अलावा फैच मैनी से आप कितने भी यहाँ पे करते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे एक नंबर देना पड़ता है जो कि इंटीजर फॉर्म में होता है। और फैच नंबर ये कोई भी आपका फंक्शन नहीं है, फैच ऑल एक फंक्शन है जो कि सभी डेटा को रीड करेगा आपका कर्सर के अंदर से। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which command is used for counting the number of rows in a database. यानी कि डेटाबेस के अंदर अगर आपको टोटल रिकॉर्ड को रीड करना है, देखिए अगर आप रिकॉर्ड कहें या इसको आप रोज कहते हैं या सिंपली डेटाबेस टर्म्स में हम इन्हीं को टपल भी कहते हैं, अगर आपको रीड करना है और टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड कितने हैं ये फाइंड आउट करना है तो इसके लिए हमारा यहाँ पे रो काउंट यूज़ होता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपका रो काउंट यहाँ पे होगा। इसके अलावा यहाँ पे कोई भी फंक्शन नहीं है, आपका रो भी कोई फंक्शन नहीं है और काउंट आपका डायरेक्टली Python में हम लोग यूज़ करते हैं एसक्यूएल के अंदर, सॉरी आपका सीक्वेंसेस के अंदर। यानी कि अगर सीक्वेंस के अंदर हमने एक सब सीक्वेंस को चेक करना होता है तो वहाँ पर हम काउंट का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, pick the correct user name used for logging in in database. यानी कि अगर आप Python की मदद से एसक्यूएल में अगर आप लॉगिन करते हैं तो इसके लिए करेक्ट यूज़र नेम क्या होता है। देखिए करेक्ट यूज़र नेम हमेशा आपका रूट होता है और कई सारे सॉफ्टवेयर है जहाँ पे अगर आप रूट को एज अ यूज़र नेम लेते हैं तो आपको वहाँ पे पासवर्ड भी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये आपका इसका जो करेक्ट आंसर है वो रूट यहाँ पे होगा। Question number six, name the function used to connect MySQL to Python, यानी कि कौन सा यहाँ पे फंक्शन है जिसकी मदद से हम आ, हमारी जो Python है उसको एसक्यूएल के साथ कनेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हम कनेक्ट फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कनेक्ट है और कनेक्टर नाम का कोई भी फंक्शन नहीं होता, तो केवल इसका सेकेंड आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, name the module used for connecting MySQL to Python, यानी कि कौन सा मॉड्यूल है जिसके मदद से हम Python को एसक्यूएल के साथ कनेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं MySQL dot connector. अब देखिए MySQL connector डायरेक्टली ऐसा कोई भी मॉड्यूल नहीं है, SQL अंडरस्कोर कनेक्टर ये भी कोई मॉड्यूल नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है MySQL dot connector. Then इसके बाद हम कनेक्ट लिखते हैं। अभी हमने ऊपर देखा कि कौन सा फंक्शन यूज़ होता है, तो ये फंक्शन है और ये मॉड्यूल का नेम है पूरा का पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, to read all data from cursor we use the, यानी कि अगर कर्सर में सारा का सारा डेटा हम रीड करते हैं उसके बाद सभी को अगर हमने डिस्प्ले करना है, उसको हमने यूज़ करना है, तो उसके लिए कौन सा फंक्शन हम यूज़ करते हैं। तो देखिए पूरा का पूरा डेटा यूज़ करना है तो इसके लिए सिंपल सा आंसर है फेच ऑल इसका आंसर होगा, जिससे कि हम पूरा डेटा रीड करते हैं। इसके अलावा फेच वन से हम एक डेटा रीड करेंगे और फेच मैनी के अंदर अगर हम कोई नंबर यहाँ पे देते हैं, यानी कि अगर मैं इस तरीके से लिखूँ फेच मैनी एंड इसके अंदर मैं फाइव यहाँ पे लिखता हूँ, तो ये केवल आपके फाइव रिकॉर्ड जो हैं उनको ही रीड करेगा। और अगर आपने कंप्लीट रिकॉर्ड रीड करने हैं तो उसके लिए फेच ऑल होता है, और फेच ऑल के अंदर भी आपका पूरा डेटा लिस्ट के अंदर आता है, जिसमें हर एक इंडिविजुअल रिकॉर्ड आपको यहाँ पे टपल के फॉर्म में मिलेगा, यानी कि जितने भी रिकॉर्ड हैं वो सभी रिकॉर्ड आपको यहाँ पे टपल के फॉर्म में मिलते हैं। तो I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा और साथ ही में इसके MCQs भी समझ में आए होंगे। तो इसी के साथ हमारे पेपर का यहाँ पे एंड होता है और साथ में ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 15। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर 16, जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे हमारे नेटवर्किंग के जो MCQs हैं, वीडियो नंबर 16।